हमारी बटालियन 2nd 3rd गोरखा राइफल्स का अभुत पूर्व योगदान रहा है और मैं अपनी पल्टन के वीसी पल्टन विक्टारिया क्रॉस बटालियन जिसको बोलते हैं उनके आल रैंक्स को मैं इसके लिए धन्नवाद देता हूं और आज की दिन में अपने सिवा निप की प्रवीन कुमार का आज विदाई समारोह है अपने सरुष के कारेकाल में उनहोंने क्या कुछ किया और किस तरह से अपने केरियर का शुरुवात किया और कैसे अपना सर्ँष का आज सेवानित हो रहे हैं हैं इसमें यह बताना जरूरी है कि इन्योंने इंडिन आर्मी में इंडिन मिलटरे कइडमी जॉइन करी 1987 में और कमिशन हो के सेकंद थर्ट गोरका राईपल्स में 1988 में। मैं उसी पल्टन काूं। हुँंका सीनियर हूं पल्टन में। और इन्होंने पिछले 33 साल में देश के हरे कौने में सर्विस करी है चाहिए वो श्याचिन ग्लेशर हो जम्मू कश्मीर काउंटर इंसेजन्सी हो चाहिए नौर्थीस्ट हो नागा लेंड मनीपूर उस इलाके में रेगिस्तान और मैं इनके हरे कौरे से मैं पैचान और इस टाफ में है इन्होंने परइब में क्या साथ अप्राय देख और क्या करेंश धीना और मैंट्स हो जो यही जी बताना जरूरी है यांग के आज उसी जगे से रिटायर होने है जहां से वो एक कैड़िट के तोर में यहां पे NCC में आये थे में बेजिये और यहांने के बाद में साब ने बियार स्टेट के लिए भी बहुत काम किया है मुझे मालूम है जगे जब आप यहां पर फ्लट जायते तब कारे किया है बहुत अद्भूद कारे किया है और मैं मादुर्गा से प्रातना करता हूं कि इनका भविश्य उजवल रहे इनकी जो कामना है वो पूर्णों इनका परिवार खुश रहे खुशी रहे जहें सो आज जहां से मैं एक एंसी केरेट के तौर पे प्रशक्षित हो करके एंडियन मिलेटरी एकाडमी जॉइन किया था और लगभद 33 वर्स की आमी की सेवा के पश्चात आज उसी रह करके यह 33 वर्स मैंने बिताए और बहुत अच्छे बिताए बहुत खुशी है मुझे अपनी सेना की सर्विस पे और सेना पे भारतिय सेना पे और मैं धन्यवाद देना चाहूंगा अपनी रेजिमेंट और अपनी बटालियन सेकेंड थर्ड गुर्खा राइफल्स का कि वहां की एक ऐसी कल्चिर है कि एक साधारन ओफिसर इस रैंक तक पहुंच सकता है इस हाँ पर आने में यहां पे पहुंचने में हमारी बटालियन सेकेंड थर्ड गुर्खा राइफल्स का अभुत पूर्व योगदान रहा है और मैं अपनी पल्टन के वीसी पल्टन विक् कामना देता हूँ मैं धन्यवाद देता हूँ उन सारे सहयोगियों का चाहे वो आफसर्स हों जेसियोज हों एंसियोज हों सिविलन स्टाफ हों हमारे बहादुर जवान हों हमारे अच्छे कैडिट्स हों उन समों का जिन्होंने अपना प्यार अपना सहयोग और अपना कठि के तौर पे काम करके मुझे एक अच्छा काम करने में मदद किया और सफल रहने में मदद किया धन्यवाद जैहन